प्यारे दोस्तों, बनारस से जुड़ी सभी सूचनाओं एवं अपडेट पाने के लिए आपका अपना चैनल ShivShakti Power को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ में बेल आइकॉन को भी दबा दें, जिससे हमारी हर लेटेस्ट न्यूज़ आप तक सबसे पहले पहुंच सके। गंगा के जलस्तर में घटाव शुरू, मगर आफत बरकरार। खतरे के निशान से अभी चौरानवे सेंटीमीटर ऊपर बह रही गंगा। prayagraj में घटाव के बाद बनारस में गंगा स्थिर हुई है। बाढ़ की वजह से घाट की गलियों का संपर्क टूट गया है। Varanasi में गंगा के जलस्तर में बढ़ाव बृहस्पतिवार को ठहर गया और शुक्रवार सुबह से घटने लगा। सुबह आठ बजे तक एक सेंटीमीटर प्रति घंटा से गंगा का जलस्तर घट रहा था, जो सुबह दस बजे तक थोड़ा और तेज हो गया। अब मिर्जापुर, भदोही और चंदौली में बाढ़ में कमी आने लगी है, जबकि गाजीपुर और बलिया में गंगा फिलहाल स्थिर हैं। केंद्रीय जल आयोग की बाढ़ बुलेटिन के अनुसार prayagraj में गंगा तीन सेंटीमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से उतरने लगी है। इसी के कारण बनारस में भी जलस्तर में गिरावट होने की संभावनाएं जताई गई हैं। वहीं वरुणापार और सामनेघाट के इलाकों में बाढ़ से परेशानी बढ़ गई है। केंद्रीय जल आयोग के अनुसार शुक्रवार सुबह आठ बजे गंगा का जलस्तर बहत्तर दशमलव दो छह मीटर पर बना हुआ है। गुरुवार की सुबह आठ बजे गंगा का जलस्तर बहत्तर दशमलव दो छह दो मीटर दर्ज किया गया था। इसके बाद ग्यारह बजे से गंगा में ठहराव बना रहा, जो अब तक जारी है। घटाव की रफ्तार एक सेंटीमीटर प्रति घंटा है। गलियों का टूटा संपर्क, बड़ी परेशानियां। गंगा के जलस्तर में बढ़ाव के कारण अस्सी से राजघाट के बीच कई गलियों का संपर्क भी टूट गया है। लोगों को घुटने भर से अधिक पानी में डूबकर घरों से बाहर निकलना पड़ रहा है। बृहस्पतिवार की भोर में गंगा दशाश्वमेध घाट व शीतला घाट की गलियों में प्रवेश कर गई। इसके कारण सब्जी मंडी से लेकर बाजार तक पानी भर गया। सब्जी मंडी की सभी दुकानें बंद रहीं। वहीं गलियों में रहने वाले लोगों को बाढ़ के पानी से होकर गुजरना पड़ा। खतरे के निशान से एक दशमलव छह शून्य मीटर ऊपर बह रही गंगा। बनारस में गंगा का पानी खतरे के लाल निशान इकहत्तर दशमलव दो छह मीटर से एक दशमलव छह मीटर ऊपर बहत्तर दशमलव तीन दो पर बह रहा है। काशीवासियों के लिए राहत की खबर यह है कि सुबह ग्यारह बजे से देर रात तक गंगा के जलस्तर में बढ़ोतरी नहीं हुई है। इस सूचना के बाद निचले और तटवर्ती इलाकों के लोगों ने राहत की सांस ली है। हमारे प्यारे दोस्तों, बनारस से जुड़ी सभी जानकारी एवं अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को कृपया लाइक और सब्सक्राइब जरूर से करें। साथ ही में बेल आइकॉन को भी जरूर दबाएं ताकि सारा अपडेट आपको तुरंत प्राप्त हो जाए। धन्यवाद दोस्तों।